तो पिछले एपिसोड में हाओचेन ने शायर को किसी तरह से शांत करा लिया था, जिसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि उसे एक रूम के अंदर होश आता है, जहां पर उसी के बगल में शायर भी लेटी हुई थी और इसे देखते ही वह थोड़ा सा हैरान हो गया था, क्योंकि उसे याद नहीं था कि वे दोनों यहाँ पर कैसे आ गए। लेकिन इसके बाद हम देखते हैं कि उसे सारी पुरानी बातों के बारे में याद आ जाता है, जिसके वजह से इसे पता चलता है कि आखिर इनके साथ में क्या हुआ था और किस तरह से शायर ने गुस्से में आकर इसे खंजर मार दिया था। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि हाओचेन शायर को सुरक्षित देखकर काफी खुश होता है और तभी करवट लेते समय शायर का हाथ इसके ऊपर आ जाता है, जिसके वजह से अब शायर की नींद खुल गई थी। लेकिन इसी के साथ हम देखते हैं कि हाओचेन इस बात से थोड़ा सा घबरा भी गया था, क्योंकि उसे नहीं पता था कि शायर इसके लिए उसे क्या कहेगी। लेकिन हाओचेन के बिना कुछ बोले ही शायर उसे पहचान जाती है, जिसके दौरान हम देखते हैं कि उसे भी हाओचेन के बारे में काफी चिंता थी और इसीलिए वो उससे पूछती है कि क्या तुम ठीक हो। लेकिन हाओचेन इसके इस बात का कोई जवाब नहीं दे पाता और वो केवल इसे देखता ही रह जाता है। लेकिन तभी अचानक से दरवाजे के खुलने की आवाज आती है, जिसके बाद ये दोनों तुरंत एक दूसरे से अलग हो जाते हैं और हम देखते हैं कि यहाँ पर कोई और नहीं बल्कि मास्टर यांग आए हुए थे। अब इनको यहाँ पर देखते ही हाओचेन इनसे सॉरी कहता है, क्योंकि वो जानता था कि उसके ही वजह से यहाँ पर इतना सब कुछ हुआ है और इसीलिए वो मास्टर यांग से इस बात के लिए माफी चाहता था। लेकिन अब इस पर मास्टर यांग उससे कहते हैं कि तुम्हें अब इसके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आखिरकार अब यहाँ पर सब कुछ ठीक हो गया है। लेकिन फिर मास्टर यांग इनसे बताते हैं कि कल तुम दोनों में से एक का दिमाग डैमेज हो गया था, जबकि दूसरे का बहुत ज्यादा ब्लड लॉस हुआ था। लेकिन सबसे अच्छी बात यह है कि तुम दोनों टाइम रहते हुए रिसाइकलिंग हेल में से बाहर आ गए। लेकिन अगर तुमने वहाँ पर कुछ और देर कर दिया होता तब इसके वजह से तुम दोनों की जान ही खतरे में आ गई थी। इसके बाद वो इनसे कहते हैं कि कल का सिलेक्शन सेरेमनी पोस्टपोन करके आज कर दिया गया था और अब तो तुम दोनों ही पूरी तरह से हील हो गए हो, इसीलिए अब हमें यहाँ से चलना चाहिए। तब इस बात को सुनकर वे दोनों भी इसके लिए एग्री हो जाते हैं और फिर सिलेक्शन सेरेमनी के लिए बाहर आ जाते हैं। लेकिन अब इनको देखते ही यहाँ पर आए हुए सभी लोग भी काफी एक्साइटेड हो गए थे, क्योंकि इनको लग रहा था कि इन दोनों को कुछ हो गया होगा और इसीलिए सभी लोग इन दोनों के बारे में ही सोच रहे थे। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि शायर को देख असेसिन ग्रुप के बाकी लोग भी बहुत ज्यादा खुश हो गए थे और फिर कहने लगते हैं कि हमारी मिस तो पूरी तरह से सेफ है और ऐसी बातें कहते हुए वे सभी बहुत ज्यादा खुश हो रहे थे। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि एक लड़की लिन सिन से इन दोनों के बारे में ही बात कर रही थी और कहती है कि इनको देख ऐसा लगता है कि वे दोनों एक दूसरे के लिए ही बने हैं।
लेकिन तभी अचानक से लिनसिन वहां से गायब हो जाता है, क्योंकि वो भी कल इनके सिचुएशन को देख बहुत ज्यादा डर गया था और इसीलिए वो तुरंत इनके पास में आकर इनसे सॉरी कहता है, क्योंकि उसे लग रहा था कि यह सब केवल उसी के वजह से हुआ है। लेकिन इसी के साथ हम देखते हैं कि लिनसिन ने अपना नाम वापस करने का भी डिसाइड कर लिया था और इसीलिए वो शायर से कहता है कि तुम इसके लिए मुझे माफ कर देना और अब मैं चाहता हूँ कि मेरे जगह पर तुम हाओचेन के साथ में रहो। लेकिन अब शायर इसके बारे में कुछ भी नहीं बोलती, जिसके बाद हाओचेन उससे कहता है कि तुम इसके बारे में भूल जाओ, क्योंकि आखिरकार अब सब कुछ ठीक हो गया है। जिसके बाद लिनसिन देखता है कि ये दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े हुए खड़े हैं और फिर वो मास्टर युगोंग के सामने आ जाते हैं, जहां पर हम देखते हैं कि मास्टर युगोंग थोड़ा सा उदास नजर आ रहे थे और तभी हाओचेन उनसे कहता है कि क्या आपको मेरे प्रपोजल के बारे में याद है। तब इस पर मास्टर युगोंग उससे कहते हैं कि हाँ, इसके बारे में मुझे बहुत अच्छे से याद है और इसके अलावा मैंने अब इसके बारे में सभी को भी बता दिया है, इसलिए सभी को पता चल गया है कि तुम एक और सिलेक्शन स्लॉट पाने के लिए अपने सबसे बड़े रिवॉर्ड को भी गिव अप कर देना चाहते हो। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इसके बारे में जानकर बाकी लोग काफी हैरान होने लगे थे, क्योंकि इनको यकीन नहीं हो रहा था कि हाओचेन इसके लिए ऐसा भी कर देगा। जिसके बाद मास्टर युगोंग हाओचेन से कहते हैं कि यह चीज और भी ज्यादा फ्लेक्सिबल रिसोर्स सिलेक्शन ऑप्शन है, इसीलिए अलायंस ने डिसाइड किया है कि यह कंपटीशन जैसे ही शुरू होगा तब टॉप थ्री में आए हुए तीनों लोग भी अगर चाहें तो वो अपने रिवॉर्ड को गिव अप कर सकते हैं, जिसके बदले में उनको सिलेक्शन प्रोसेस का चांस मिल जाएगा, क्योंकि हमारा मकसद है कि इसमें एक बहुत ही सूटेबल डीमन हंटिंग ग्रुप बने और ऐसा हमने इसलिए भी किया ताकि इस तरीके से गेम की फेयरनेस बनी रहे। और इसीलिए वो टॉप थ्री में आए हुए बाकी दोनों से कहते हैं कि अगर तुम भी चाहो तो तुम दोनों अपने लिए सिलेक्शन प्रोसेस का यूज कर सकते हो, लेकिन इसके लिए तुम्हें ध्यान रखना होगा कि तुम उन प्लेयर को चूज नहीं करोगे जो कि टॉप टेन के अंदर लिस्ट हुए थे। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इसके बारे में जानकर लिनसिन भी बहुत ज्यादा खुश हो गया था और उसे यकीन नहीं हो रहा था कि वो हाओचेन के ग्रुप में रहेगा। तब इस पर मास्टर युगोंग इनसे कहते हैं कि यह बात पूरी तरह से सही है और इसीलिए अब तुम तीनों एक ग्रुप के अंदर रह सकते हो। तभी एक मास्टर लिनसिन से कहता है कि आखिर तुम उसके साथ में आ ही गए, लेकिन शायद तुम्हें पता नहीं है कि हाओचेन ने इसके लिए अपने स्पिरिट फर्नेस को गिव अप कर दिया है, जो कि एक बहुत ही रेयर ट्रेजर है। लेकिन इस पर हाओचेन कहता है कि यह भी कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि अगर लिनसिन ने अपना मेडिसिन मुझे नहीं दिया होता तब आज मैं इतने ज्यादा तेजी से ग्रो नहीं कर पाया होता। वहीं उधर बाकी लोग इन सभी बातों के बारे में जानकर काफी एक्साइटेड हो जाते हैं और असेसिन ग्रुप के लोग कहने लगते हैं कि हाओचेन ने तो हमारे मिस के लिए अपने स्पिरिट फर्नेस को भी गिव अप कर दिया, जिसके वजह से मुझे पूरा यकीन हो गया है कि वे दोनों एक दूसरे से सच्चा प्यार करते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि लिसिन भी इस बात से बहुत ज्यादा खुश हो गई थी और कहती है कि फाइनली हाओचेन और शायर एक दूसरे के साथ में रह सकते हैं। इसके बाद मास्टर युगोंग यांग वेनजाओ से सामने आने के लिए कहते हैं, क्योंकि अब उसे भी अपना टीममेट चूज करने का टाइम आ गया था।
अब इसके बारे में सुनकर यांग वेनजाओ भी इसके लिए रेडी हो गया था और इसी के साथ हम देखते हैं कि उसके पास में कोई लॉकेट भी पड़ा हुआ था। वहीं कुछ लड़कियां आपस में बात करने लगती है कि चैंपियनशिप के बारे में तो किसी ने भी उम्मीद नहीं किया था, लेकिन फिर भी यांग वेनजाओ भी बहुत ही ज्यादा हैंडसम है। वहीं उधर यांग वेनजाओ ने भी अपने टीममेट को चूज करने का डिसाइड कर लिया था और इसके लिए वो सोल हॉल के चेरी चेन को अपना टीममेट चूज करता है। अब इसके बारे में सुनते ही सभी लोग काफी हैरान हो गए थे, क्योंकि खुद चेरी चेन ने भी इसके बारे में नहीं सोचा था और इसीलिए सभी लोग कहने लगते हैं कि चेरी चेन तो बहुत ही ज्यादा लकी है। लेकिन तभी अचानक से चेरी चेन इसे साफ तरीके से मना कर देती है और कहती है कि मैं तुम्हारे डीमन हंटिंग ग्रुप को ज्वाइन नहीं करना चाहती। अब इस तरह से यहाँ पर यांग वेनजाओ की बहुत ही ज्यादा बेइज्जती हो गई थी, जिसके बाद एक मास्टर कहती है कि ये दोनों तो अभी भी एक दूसरे को पसंद नहीं कर रहे, लेकिन आखिर ये ऐसा कितने समय तक चलता रहेगा। तभी मास्टर युगोंग यांग वेनजाओ से कहते हैं कि अगर उसने रिजेक्ट कर दिया तो कोई बात नहीं, तुम उसके जगह पर अभी भी किसी दूसरे प्लेयर को चूज कर सकते हो। अब इसके बारे में सुनते ही बहुत सारे प्लेयर काफी एक्साइटेड हो गए थे और वो यांग वेनजाओ से इनको अपना टीममेट चूज करने के लिए कहने लगते हैं, जिसके दौरान हम देखते हैं कि हुआंग यी भी इनमें से एक था। जिसके बाद हम देखते हैं कि यांग वेनजाओ भी मैजिक टेम्पल के हुआंग यी को अपना टीममेट चूज कर लेता है, जिसके बारे में सुनकर हुआंग यी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो गया था और तभी मास्टर युगोंग उससे पूछते हैं कि क्या तुम इसके टीम में आना चाहते हो। तब इस बात को सुनते ही हुआंग यी बहुत तेज स्पीड से इसके पास में आ जाता है, लेकिन यांग वेनजाओ अपने हाथ का यूज करके इसे अपने पास में आने से रोक देता है, क्योंकि हुआंग यी इस वक्त बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो गया था। इसके बाद वो यांग वेनजाओ से इसे चूज करने के लिए thank you कहता है और इसी के साथ वो उससे कहता है कि अब से मैं तुम्हें पूरी तरह प्रोटेक्ट करूंगा। लेकिन अब इसी तरह से मुनिंग को भी अपना टीममेट चूज करने का टाइम आ गया था और इसीलिए मास्टर युगोंग उसे भी स्टेज के ऊपर आ जाने के लिए कहते हैं। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि मुनिंग नाइट टेम्पल के ब्रोकन मेमोरी को अपना टीम में चूज करता है और इसी के साथ वो उससे कहता है कि मैं तुम्हें अपने ग्रुप का हेड भी बनाना चाहता हूँ। जिसके बाद इस बात को सुनकर ब्रोकन मेमोरी भी इसके लिए रेडी हो गया था और फिर मुनिंग से कहता है कि तुम्हारा विजन तो सच में काफी बड़ा है। और इसके बाद हम देखते हैं कि वो इसे गैलोपिंग कॉन्टिनेंट थ्री में ले जाने का प्रॉमिस भी करता है। लेकिन अब इस तरह से टॉप थ्री में आए हुए प्लेयर ने अपना अपना टीममेट चूज कर लिया था, इसीलिए मास्टर युगोंग अपने पावर का यूज करके यहाँ पर कोई चीज क्रिएट करने लगते हैं और फिर कहते हैं कि अब इनको सिलेक्शन स्टेज के ऊपर रैंडम तरीके से जाना होगा ताकि इस तरीके से डीमन हंटिंग ग्रुप फॉर्मेशन में कोई भी बेईमानी ना हो सके और इसका मकसद है कि डीमन हंटिंग ग्रुप के कॉम्बैट पावर को बैलेंस किया जा सके। इसके बाद मास्टर युगोंग कहते हैं कि सभी कैप्टन इसमें रैंडम तरीके से एंटर करेंगे, जिसके बाद इसके मदद से बाकी बचे हुए सभी प्लेयर को भी चूज किया जाएगा। लेकिन अब इसके दौरान कोई भी किसी के सिलेक्शन को रिजेक्ट नहीं कर सकता।
वहीं उधर यांग वेंजाओ अभी भी चेरी चेन के बारे में सोच रहा था, लेकिन हम देखते हैं कि वो इसके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही थी। फिर हम देखते हैं कि सबसे पहले इसमें हाओ चेन एंटर करता है, जहां पर शायर भी अब इसके साथ में आ गई थी और इन्होंने अपने टीम का नाम डार्क एज शैडो रखने का डिसाइड किया था। अब इस तरह से शायर यहाँ पर नाइट असेसिन के रूप में कंफर्म हो गई थी, जिसके बाद लिन सिन भी अपना मैजिक पावर दिखाते हुए यहाँ पर एंटर करता है और इस तरीके से वो टीम के अंदर विजार्ड के रूप में कंफर्म हो गया था। लेकिन इसके बाद भी हाओ चेन को अपने टीम के अंदर बाकी प्लेयर को चूज करना था, जिसका सिलेक्शन बहुत ही रैंडम तरीके से होने वाला है। तभी लिन सिन हाओ चेन से कहने लगता है कि क्या तुम्हारे पास तुम्हारा फेवरेट फाइटर कैंडिडेट आ गया है। तब इस पर हाओ चेन कहता है कि मुझे एक सील्ड वॉरियर की जरूरत है जो कि डिफेंस के अंदर बहुत ही ज्यादा अच्छा हो, क्योंकि सायर और हाओ चेन दोनों के पास में अटैक करने की एबिलिटी है, इसीलिए वो चाहते हैं कि जब वो बैटल फील्ड में अपने दुश्मन के साथ में फाइट करें तब वहां पर एक सील्ड वॉरियर उनके प्रोटेक्शन के लिए वहां पर होना चाहिए, क्योंकि इसके वजह से इनके टीम का सर्वाइवल रेट बहुत ही ज्यादा इंप्रूव हो जाएगा। तब इस बात को सुनकर लिन सिन कहने लगता है कि फिर मैं तो इसके लिए बहुत ही अच्छा हूँ, क्योंकि मेरे पास में बहुत सारे पावर हैं और इसके अलावा मेरे पास में बहुत सारे मेडिसिन भी हैं। लेकिन तभी पता चलता है कि वेंग युआन हाओचेन की टीम की अगली फाइटर के रूप में कंफर्म हो गई है, जो कि वैसे तो एक सील्ड वॉरियर है, लेकिन वो अपने सील्ड का यूज करके बहुत ही खतरनाक तरीके से अटैक भी कर सकती है। लेकिन अब इसे अपने टीम के अंदर देखते ही लिन सिन काफी परेशान हो गया था और फिर कहता है कि हमारे टीम के अंदर कैसी सील्ड वॉरियर आ गई जिसे कि डिफेंड करना बिल्कुल भी नहीं आता। तभी इस पर वेंग युआन कहती है कि क्या तुम इसके बारे में मुझसे कोई बात करना चाहते हो। लेकिन अब केवल इसके बात को सुनते ही लिन सिन की हालत काफी खराब हो गई थी, जिसके बाद वो इसके बारे में बोलने की कोई भी हिम्मत नहीं कर पाता। फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि अगली बारी समनर के चूज होने की होती है, इसीलिए लिन सिन उम्मीद करता है कि उनके टीम के अंदर एक बहुत ही अच्छा समनर आए। लेकिन तभी पता चलता है कि चेरी चेन इनके टीम के अंदर कंफर्म हो गई है और वो वेंग युआन को देखते ही काफी एक्साइटेड हो गई थी, क्योंकि वे दोनों एक ही टीम के अंदर रहना चाहते थे। लेकिन अब इसे देखते ही लिन सिन बहुत ज्यादा परेशान होने लगा था और कहने लगता है कि आखिर उनके साथ में ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि इनके टीम के अंदर अटैक को रोकने के लिए ना ही कोई अच्छी सील्ड वॉरियर है और ना ही इनके पास में कोई अच्छी सी समनर भी है। अब इसके बारे में सुनते ही वे दोनों लिन सिन के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए थे और कहने लगते हैं कि तुम तो एक विजार्ड होते हुए भी अटैक करने के बारे में कुछ भी नहीं जानते, लेकिन इसके बाद भी तुम हम दोनों का मजाक उड़ाना चाहते हो। यह देख हाओ चेन किसी तरह से इनको शांत करा देता है। अब इसका अगला पार्ट भी कुछ देर में अपलोड हो जाएगा, लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना।